उधारण 9 किसी टिले के शीर्ष से मैदान में इस्थित दो मकानों जो टिले के विपरीत ओर है के पात के अवनमन कोण क्रमशा तीसंश वा साटंश है यदि टिले की उचाई साट मिटर हो तब मकानों के बीच की दूरी ग्यात कीजिए हल माना PQ टिला है तथा A वा B उसके विपरीत ओर इस्थित दो मकान है दिया गया है की PQ बराबर साट मिटर कोण X PA बराबर तीसंश इसलिए कोण PAQ बराबर तीसंश जो की एकांतर कोण है इस प्रकार कोण YPB बराबर कोण PBQ बराबर साट अंश सम कोण त्रिभुज PQA में 10 तीसंश बराबर हमारे पास लंब है PQ और अधार है AQ अब 10 तीसंश का मान हम जानते हैं एक बटा वर्गमुल 3 होता है बराबर PQ हमारे पास 60 है बटा AQ तीरियक गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा AQ बराबर 60 वर्गमुल 3 मीटर पुना त्रिभुज PQ B में 10 साट अंश बराबर हमारे पास लंब यहां पे है PQ बटा अधार है BQ 10 साट अंश का मान हम जानते हैं वर्गमुल 3 होता है बराबर PQ का मान 60 है दिया है बटा BQ तीरियक गुणा करेंगे हम तो BQ को हम तीरियक गुणा करके बाइपक्ष मे ले जाएंगे और वर्गमुल का पक्षांतर करके दाएपक्ष मे लाएंगे तो हमें प्राप्थ होंगा BQ बराबर 60 बटा वर्मुल 3 आगे देखते हैं हमारे पास प्राप्था BQ बराबर 60 बटा वर्मुल 3 यहां पे हम हर का परिमय करण करेंगे तो यहां वर्मुल 3 आँश में और हर में भी वर्मुल 3 से गुणा करेंगे तो BQ बराबर हमें प्राप्थ होंगा 60 वर्मुल 3 बटा वर्मुल 3 को वर्मुल 3 से गुणा करेंगे तो हमें 3 प्राप्थ होंगा और फिर 3 से इसको हम काटेंगे आँश और हर में तो 3 एकम 3 और 3 तो हमें प्राप्त होंगा BQ बराबर 20 वर्मुल 3 मीटर इस तरह से हमने BQ कमान 20 वर्मुल 3 मीटर ग्याद किया अतहां मकानों के बीच की दूरी A B बराबर A Q धन BQ है तो A Q कमान हमने निकाला था 60 वर्मुल 3 मीटर धन BQ कमान हमने निकाला था 20 यहां पर हमने BQ कमान 20 वर्मुल 3 मीटर निकाला है तो इस तरह से हमने देखा कि A B जो है 20 वर्मुल 3 मीटर और 60 वर्मुल 3 मीटर धन 20 वर्मुल 3 मीटर का योग जो है